हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। 11 जुलाई से लेकर 17 जुलाई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और आप लोगों से एक बात शेयर करनी थी। बहुत टाइम से मेरे मन में एक थॉट आ रहा है कि Pick a Card reading के लिए हम एक सेपरेट चैनल शुरू करें, क्योंकि देखिए जो लोग सिर्फ और सिर्फ Pick a Card reading में इंटरेस्टेड हैं उनका वीडियो सब वीडियोस में कहीं गुम होकर रह जाता है। और मैंने आप लोगों से पीछे पूछा भी था तो आधे लोगों ने कहा मैम हमें एक ही चैनल चाहिए और आधे लोगों ने कहा मैम हमें Pick a Card reading के लिए सेपरेट चैनल चाहिए। तो फाइनली मैंने डिसाइड किया कि जब इतना स्ट्रांगली एक थॉट माइंड में आ रहा है तो why not try it. And this is what I believe in also कि जो भी थॉट आपके माइंड में आता है आपको ज़रूर एक्सपेरिमेंट करके देखना चाहिए, आपको ज़रूर उसको एक्सप्लोर करना चाहिए। तो इसी इंटेंशन के साथ Pick a Card reading के लिए मैंने एक सेपरेट चैनल शुरू किया है और इस वीक का टॉपिक है वन साइडेड लव। तो जो भी लोग Pick a Card readings में इंटरेस्टेड हैं आप उस चैनल को विजिट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप शॉर्ट रील्स में इंटरेस्टेड हैं, अपडेट्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, और मैंने हमेशा आपको कहा है कि जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं, जो साइन आपको लगता है कि भाई आपका है, आप उसी साइन के हिसाब से टैरो रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of materials and love begins. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में या तो कोई नई चीज़ शुरू हो रही है या फिर कोई नई चीज़ आप शुरू करना चाह रहे हैं, और दोनों ही सिनेरियो में देखिए कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। अगर आप कोई नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में तो कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी फाइनेंसेस से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं, या फिर किसी इंसान से अगर आपको किसी हेल्प, किसी कोऑपरेशन की उम्मीद थी तो वो इस वीक आपको मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। और देखिए अगर कोई नई बिगनिंग हो रही है तो कहीं आप उसको इतना एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, आप कहीं उसके साथ इतना जलन नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे बहुत ही क्लियरली लव बिगिंस का कार्ड है, यानी कि जो भी नई बिगनिंग हो रही है वो एक हैप्पीनेस, जॉय लेकर आ रही है। अगेन देखिए अगर आप करना चाह रहे हैं तो बहुत आपके मन में एक डिज़ायर है एक विश है कि काश you know ये एक शुरुआत आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर पाएँ, लेकिन एक्सटर्नली या फिर इंटरनली भी चीज़ें इतनी सपोर्टिव नहीं हो रही हैं, इतनी कोऑपरेटिव सर्कमस्टांसेस नहीं हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं। और देखिए अगर हो रही है आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो यहाँ पे कार्ड्स आपको बहुत ही क्लियरली मैसेज दे रहे हैं कि थोड़ा सा आप ओपन माइंडेड होकर चीज़ों को देखें, क्योंकि ये नई बिगनिंग बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज फ्यूचर में आपकी लाइफ में ला सकती है। तो आप एक एक्सेप्टेंस मोड में आएँ, आप you know कहीं इस चीज़ के लिए अगेन मैं कहूँगी एक एक्सेप्टेंस लेकर आएँ। एंड प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of swords and universe. और देखिए पर्सनल फ्रंट में भी कहीं एक कंफ्यूजन सा रहता हुआ दिख रहा है, एक हेल्पलेस सी फीलिंग रहती हुई दिख रही है। लिटरली देखिए कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है, आपको ऐसे लग रहा है कि आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, आप बहुत कुछ करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए इस कार्ड को I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, इस फिगर की आंखों में पट्टी बंधी हुई है। तो कहीं देखिए जो भी आप चाहते हैं, जो भी आपकी डिज़ायर है, उसी से ही रिलेटेड कहीं आप चीज़ों को देख नहीं पा रहे हैं, यानी कि आपको यही नहीं समझ में आ रहा कि आप क्या करें, किस तरीके से करें जो आप अपने डिज़ायर्ड गोल को अचीव कर पाएँ। और फिर से देखिए एक कन्फ्यूजन, एक होपलेस, एक हेल्पलेस सी फीलिंग रहती हुई दिख रही है। और इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन एट ऑफ सोर्ड्स के नीचे यूनिवर्स का कार्ड कहता है कि फॉरेन कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी है, कोई चीज़ है जिसको लेकर आप परेशान हो रहे हैं, या फिर किसी चीज़ को आप कंप्लीट करना चाह रहे हैं, किसी फेज़ को एंड करके आप एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड एक कंफ्यूजन आप महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Capricorns कि थोड़ा सा अगर आप you know अपने थॉट्स की चेकिंग करेंगे, सेल्फ टॉक की चेकिंग करेंगे, तो आप रियलाइज़ कर पाएंगे कि सबसे बड़ी रुकावट किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए हमारे नेगेटिव थॉट्स होते हैं, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं। और अगर हम इनको ओवरकम कर लेते हैं तो यकीन मानिए कोई भी जो चीज़ें एक्सटर्नली हो रही होती हैं वो हमें रोक ही नहीं सकती हैं हमारे गोल को अचीव करने के लिए। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी बिकन्स का कार्ड है। तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि इस वीक अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में हो रही हैं। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट हो सकता है, या मैं कह सकती हूँ कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रही हैं जो भी आप अपनी लाइफ में अचीव करना चाहते हैं उसी से रिलेटेड, लेकिन आप कहीं देख नहीं पा रहे हैं, लेकिन आप कहीं उनको अवेल नहीं कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। और मैंने हमेशा कहा है Capricorns, सक्सेसफुल लोग वही होते हैं जो राइट टाइम पे अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करते हैं और अवेल करते हैं। जो अपॉर्चुनिटी को मिस करते हैं वो कहीं सक्सेस को भी मिस करते हैं। और देखिए आपके लिए यहाँ पे पर्सनल फ्रंट के लिए eight of voices, eight of swords के कार्ड में क्लियरली जो फिगर है उनकी आंखों में पट्टी बंधी हुई है और इसके हिसाब से देखिए बहुत ही साफ दिख रहा है कि आपके सामने जो भी चीज़ आ रही है आप देख ही नहीं पा रहे हैं, आपने जैसे आंखों में पट्टी बांधी हुई है। और देखिए personal front, sorry professional front में भी कहीं फाइव ऑफ मटेरियल्स का कार्ड एक दरवाजे के बंद होने की बात करता है। नटशल में देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड्स कह रहे हैं कि अच्छी चीज़ें आ रही हैं लेकिन आप नहीं देख पा रहे हैं। और गाइडेंस का कार्ड कहता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखें। अगेन जो भी अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है आप उसको ग्रैब करें, आप उसको अवेल करें और अगर ऐसा करेंगे तो देखिए सक्सेस भी आप अपनी लाइफ में ला पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of blue, all shades of green इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे वेडनेसडे एंड सैटरडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।